नमस्कार, आप देख रहे हैं RPD NEWS चैनल। हनुमानगढ़ जिले की पंचायत समिति नोहर ग्राम सेवा सहकारी समिति लिमिटेड सोनड़ी के वर्तमान अध्यक्ष बलराम गोदारा से RPD NEWS टीम ने कोऑपरेटिव सोसाइटी से संबंधित खास मुलाकात की। मुलाकात में अध्यक्ष ने बताया कि सोसाइटी से जुड़े सभी किसानों को ज़्यादा से ज़्यादा योजनाओं का लाभ मिले, यह मेरा प्रयास रहेगा। तो आइए जानते हैं RPD NEWS खास मुलाकात में सुनील खीची के साथ अध्यक्ष बलराम गोदारा के विचारों को।
नमस्कार, मैं सुनील खीची और आप देख रहे हैं RPD NEWS. और आज हमारी टीम पहुंची है ग्राम सेवा सहकारी समिति सोनड़ी, पंचायत समिति नोहर और जिला हनुमानगढ़ के अंदर। यहाँ की जनता ने जो अध्यक्ष पद पर विराजमान किए हैं, हमारे साथ जुड़े हुए हैं युवा संघर्षशील बलराम जी गोदारा, उनसे खास मुलाकात के अंदर RPD NEWS चैनल के माध्यम से बातचीत करते हैं कि यहाँ के किसानों ने आपको जो इतना बड़ा समर्थन दिया, मैं विशेष तौर से दर्शकों को बताना चाहूँगा कि निर्विरोध की भांति यहाँ से वो चुने गए हैं और उनसे खास मुलाकात के अंदर उनसे बातचीत करते हैं कि आगे क्या मुद्दे रहेंगे किसानों के लिए, क्या एजेंडे हैं और यहाँ मेन समस्याएं क्या है किसानों की। सर, पहले तो RPD NEWS में सुनील खीची की तरफ से आपको बहुत बहुत बधाई और
बहुत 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 बधाई हो RPD NEWS चैनल की तरफ से।
जी सर, thank you. तो अध्यक्ष साहब, बात करते हैं यहाँ की सोसाइटी के, कोऑपरेटिव सोसाइटी के अध्यक्ष पद पर आपको विराजमान कर दिया है सर, तो आगे का क्या सपना देखा है आपने कि हमारे जो आपके क्षेत्र के जो किसान हैं उनके लिए आप जो भी चहुमुखी विकास और जन कल्याणकारी योजनाएं हैं, चाहे वो केंद्र सरकार की हो, चाहे राज्य सरकार की हो, चाहे सहकारिता विभाग की हो, क्या सपना देखा है कि आप आपके किसानों के लिए उतार चढ़ाव कर और उनके साथ मिल के, चाहे दिन हो चाहे रात हो, उनके साथ मिल के उनके जन कल्याणकारी योजना उन तक पहुँचा के उनको प्रगति और उन्नति प्रदान करेंगे और उनकी जो खेतीबाड़ी है आपकी किसानों की, उनके अंदर भी ऐसी जन कल्याणकारी जो उन तक पहुंचाने की पूरी धरातल पर कोशिश करेंगे।
जरूर करेंगे ये कोशिशें और हर आदमी को, छत्तीस कौमों को साथ लेकर के और सबकी जितनी जितनी भी सहयोग मिलेगा सहयोग दे, देने की कोशिश करेंगे।
जी सर,
हर टाइप से खाद बीज की व्यवस्था करेंगे। अभी तक हमारे खाद बीज की व्यवस्था हुई नहीं है तो उसका रजिस्ट्रेशन लाइसेंस ले लिया है हमने, अभी रजिस्ट्रेशन हो जाएगा, उसके बाद में खाद बीज की व्यवस्था हो जाएगी।
जी,
और लोन के बारे में, लोन मैं चाहता हूँ कि लोन ज़्यादा से ज़्यादा किसानों को मिले ताकि किसानों को अपनी खेती में काम आए और जो भी सुविधाएं खेती के लिए गवर्नमेंट देगी, वो हम कोशिश करेंगे कि ज़्यादा से ज़्यादा हर जाति, हर हर वर्ग और हर आद, नीचे से नीचे वाले आदमी को मिले।
जी, जी, तो सर बातचीत करते हैं, आप कोई संगठन संस्थाओं से जुड़े हुए थे, तो सोसाइटी अध्यक्ष किस आप बने आप, या किसानों से जुड़ाव था आपका?
देखो, मैं हूँ एक गौ सेवक और गौशाला की मैंने सेवा की है, गौ माता की कृपा हुई है।
जी सर। जी सर।
और मेरे पिताजी भी थे, वो गौ सेवक थे, उन्होंने सेवा की थी और उन्हीं का ही सारा ये आशीर्वाद है।
जी। आशीर्वाद है। तो सर अध्यक्ष बनने के पीछे का आप किसको आप प्रकार आइडियल मानते हो?
पूरे गांव को, पूरे गांव के हर किसान को और हर छोटे बड़े भाई को, सबकी हमारे ऊपर बड़ा भारी आशीर्वाद रहा।
किसानों को। जी। जी।
कोई किसी तरह की, और अब मैंने ही सबको चुन करके किया।
तो सर बातचीत करते हैं आपकी सोसाइटी के अंदर ऐसी, जब आप अध्यक्ष पद पर नहीं विराजमान थे, पहले भी और भी अध्यक्ष रहेंगे, उन्होंने भी काफ़ी प्रयास किए होंगे अच्छा किसानों के लिए जन कल्याणकारी योजनाएं। तो सर बातचीत करते हैं सोसाइटी के अंदर जो मुख्य समस्या है या मुख्य योजनाएं हैं, जैसे सहकारिता विभाग की तरफ से सर अभी भी योजनाएं चल रही है, डिग्गी निर्माण हो गया या जैसे ड्रिप सिस्टम हो गया सिंचाई पानी के लिए भी, और भी जन कल्याणकारी योजनाएं हो गई। तो इन योजनाओं का जैसे कृषि अच्छे अच्छे कृषि यंत्र हो गए, अच्छा खाद बीज हो गया, और सोसाइटी के अंदर समय समय पर जो सहकारिता विभाग और जो अपने जो कृषि मंत्री जी नरेंद्र सिंह जी तोमर हैं या कृषि विशेषज्ञ हैं, वो समय समय पर किसानों को गाइड करते हैं कि आप डीएपी यूरिया है जो उसको थोड़ा कम करके जैविक की ओर थोड़ा आओ। तो जैविक खेती की ओर आपका किस ओर रुझान रहेगा और क्या सम, किसानों को क्या आप समझाइश कर रहे हो कि डीएपी यूरिया को कम करके और जैविक ऑर्गेनिक खेती की ओर बढ़े ताकि अपनी ज़मीन बच सके, अपनी बीमारियों से छुटकारा मिल सके और अपनी ज़मीन की जो सतह है वो बिल्कुल बरकरार बनी रहे।
जैविक खेती के लिए मेरा पूरा पूरा सहयोग है और मैं हर टाइप से, हर तरफ से इसकी कोशिश करता हूँ कि हर आदमी जैविक खेती से ही जुड़े।
जी।
तो इसमें रोगों का, अपने जो संकट आ रहे हैं रोगों के, ये बहुत कम हो और अपने अच्छी वैरायटी के बीज बीजें और उनसे अच्छे अपने खाने का अनाज जो मिलता है वो निरोग मिले।
जी सर। जी। Very good.
तो यही है। और मैं ज़्यादा से ज़्यादा सरकारों से यही कहना चाहता हूँ कि वो किसान के लिए बीज, खाद और पानी की अच्छी व्यवस्था करे तो उससे किसान ऊपर उठ सकता है।
जी। जी। सर बात करते हैं कि भारत एक कृषि प्रधान देश है, 65% पॉपुलेशन है, यहाँ किसान है, फिर भी सर इतने किसान होने के बावजूद भी और इतना क्षेत्रफल होने के बावजूद, इतना प्लांटेशन और ज़मीन होने के बावजूद भी आज अपने विकासशील देशों की श्रेणी में आते हैं।
जी जी जी।
तो बात करते हैं जैसे फॉरेन कंट्रियों के अंदर सर थोड़ी सी जगह के अंदर वो लाखों करोड़ों का उत्पादन उठा लेते हैं, क्योंकि उनके पास जो आधुनिक खेती और अच्छे पर्याप्त मात्रा में संसाधन है। तो आप क्या कहना चाहते हो कि अपने भी उनकी तरह बन सकते हैं? तो RPD NEWS चैनल के माध्यम से किसानों को डेवलपमेंट के लिए आप क्या कहना चाहते हो कि आधुनिक खेती की ओर जाओ ताकि देश।
अपने अपने देश में सबसे बड़ी समस्या पानी की है।
जी बिल्कुल।
सिंचाई के लिए अपने पास पानी नहीं है।
पानी न होने की वजह से हर किसान परेशान है और अपनी खेती है वो एकदम अधूरी पड़ी है।
जी। जी सर।
गवर्नमेंट, कोई गवर्नमेंट ये नहीं सोच रही है कि अपने किसानों को आगे बढ़ाएं तो सिंचाई की व्यवस्था पहले करें, न कि ये प्रलोभन वाले जो चला रखे हैं वो उनसे को फसल फसल के लिए जो भी मेहनत करनी है वो मेहनत करते हैं, लेकिन उनके पास पैसे न होने के कारण, सहयोग सरकार का न होने के कारण वो पिछड़े के पिछड़े ही पड़े हैं अभी तक।
जी। जी सर। जी। जी। जी बिल्कुल।
तो उनको ये लिमिट बढ़ा करके अच्छा अनुदान, ये लिमिट बढ़ावें। लोन हम कोशिश करें कि हर टाइप से टाइम पे रिफंड हो, टाइम पे भरा जाए सारा का सारा।
सर बातचीत सर बातचीत करते हैं आपकी सोसाइटी के अंदर, जैसे मान लो ऐसे कौन सी जन कल्याणकारी योजनाएं आप सहकारिता विभाग से आपकी मांग है या अपील है, ताकि आप ये सोच सको कि सोसाइटी को डेवलपमेंट कर सकें हम, सोसाइटी के अंदर ऐसी कौन सी जन कल्याणकारी योजनाएं चाहते हो आप?
जन कल्याण योजनाओं में तो ये है, जैसे खाद बीज वगैरह तो दे ही रहे हैं, तो कृषि यंत्र के बारे में भी मैं चाहता हूँ कि कृषि यंत्र ज़्यादा से ज़्यादा हर सोसाइटी को देवें।
जी सर।
तो क्या कृषि यंत्र किसान लाने में थोड़ा सा असमर्थ है, ट्रैक्टर ला सकता है, ट्रैक्टर किसी का मांग सकता है, लेकिन किसी से कृषि यंत्र मांगता है तो उस, उसके लिए बड़ी हार्ड परेशानी आती है उसके लिए।
जी। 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 परेशानी परेशानी।
तो कृषि यंत्र किराए की, जैसे <clears throat> हर सोसाइटी में 10-20 लाख के कृषि यंत्र दे दें तो वो किराए पे चल के एक तो सोसाइटी के फ़ायदा होगा उनसे, किराए पे चलेंगे वो और इंस्ट्रूमेंट वैसे के वैसे रह जाएंगे, तो किसानों को बड़ा भारी फ़ायदा होगा इससे।
जी सर। जी। बिल्कुल। हमारे साथ जुड़े हुए थे बलराम जी गोदारा। विशेष तौर से उनका बोलना है किसी प्रकार का मुद्दा होगा किसानों का तो हम सोल्व करने की पूरी कोशिश रहेगी हमारी। और उन उनका बोलना है कि जब तक हमारा कार्यकाल जब तक है, जब तक हम किसानों की किसी प्रकार का चाहे समस्या हो, चाहे मुद्दे हों, चाहे एजेंडे हों, उनके साथ मिलकर उनके साथ खड़े रहकर उन्हें निभाने की पूरी कोशिश करेंगे। और विशेष तौर से उनका मेन जो सहकारिता विभाग से मेन उद्देश्य है वो है कि सोसाइटी को ऐसे कोई जन कल्याणकारी योजनाएं लाभान्वित किया जाए ताकि किसान लाभान्वित हो सके तो देश प्रगति कर सके। मैं सुनील खीची, RPD में सदस्य देने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद आपका।
धन्यवाद जी, धन्यवाद।
Sir thank you.